यहां हूँ Biosesh का Intimate Wash for the women उसका review why I prefer this यह मैं क्यों prefer कर रही हूँ because मेरे चनल पर आपको honest review मिलेंगे जो product अच्छा है मूँ उसको अच्छा बोलूँगे जो बुरा है मूँ उसको बुरा बोलूँगे जो ठीक ठीक है इस तरह से जो है यह इसकी packaging है packaging में यहां पर देखी site पर मिने अप्लोड कर दिया है तो आप यह चेक कर लीची because कभी-कभी क्या होता है कि इस तरह से packaging दिखानी possible नहीं होती lightning issue की वज़े से तो इसमें c-buckthone है as you all know कि Biosesh की company के जितने भी like products है उनमें in majority product c-buckthone है c-buckthone क्या है कैसे है already मैं काफे साथ previous videos में जो है explain कर चुकी हूँ तो आप जाकर में previous videos जो है वो check कर सकते है अब इसके बाद इसमें जो है यह like petrochemicals free है sulfate free है and paraben free है so this is very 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 good अब मैं direct come to the point यह शौट रखूँगी video पस्ते ही रिखी paraben free है petrochemicals free petrochemicals free क्या होता है यह already मैं last video बताया है जहां पर मैंने c-buckthone hair oil bio search कर जो review किया है वहाँ पर जाकर आप deeply देख सकते है इस चीज को sulfate free है यह totally yes यह SLS free है and SLES भी free है which is very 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 good and paraben free है so अगर हम लोग अपने जब face के लिए use करते हैं कि normal body part के लिए use करते हैं तो हम वहाँ पर जाते हैं कि हमें chemical free चीजे मिले तो हमें like paraben free चाहिए होता है SLS free चाहिए होता है तो यहां तो you know such a sensitive area यहां के लिए तो हमें definitely paraben free और chemical free चीजों को जो है purchase करना चाहिए because यह बहुत ही sensitive area है यहां के लिए हमें बिल्कुर भी chemical बारे products use नहीं करने चाहिए because कभी-कभी क्या होता है कि जब you know through the vaginal बहुत साही चीज़े जब हम wash कर रहे है कुछ भी तो हो सकते थोड़ा बहुत हमारे अंदर भी चला जाए तो अगर chemical वाला अंदर जाएगा तो आप खुद सो सकते कि हमारे ले कितना ज्यादा harmful है आप इसको daily use कीज़े इसके लिए कोई particular days नहीं होते कुछ चीज़े में clear करना चाहूंगे इसके लिए कोई particular days नहीं होते कि आप इसको या कोई particular time नहीं होता but I recommended that before going to the bed जब आप fresh हो रहे हैं आप अपना night skincare कर रहे हैं तो ये भी आपका night care में ही आता है ताकि जितनी भी dust है irritation है पसीना है सारा दिन का वो आप relief ले सके तो इसको as a night time आप इसको must use कीज़े अगर आप morning भी करना चाहते है तो वो totally आपकी इच्छा है but night time must है कि आप इसको use कीज़े